हेलो दोस्तों मैं हूँ बिटु कुमार और आज आपके सामने परस्तूत हूँ के उके यानि की करुप चेत्रा यूनिवर्स्टी हर्याना ने अभी एक एकजाम का नोटिस डाला है यानि की डेट्सिट डाली है ये सुचना जो दे रहा हूं मैं जो भी आपको बता रहा हूं फर्स्ट यर से रिगार्डिंग है तो आपकी डेट्सिट आपकी वेबसाइट www.kuk.ac.ing पर अप्लोड कर दी गई है वहां से आप इसको अप्लोड कर सकते हो और एक डेट्सिट की जो डेट है बिएट फर्स्ट यर की वो 29 सब्टेंबर 2022 7 अक्टूबर 2020 रहेगी यह आप इस वेबसाइट से डाउनलोड करके देख सकते हो सेकेंड एक्जान से रिलेटिव जो गाइड लाइन्स है वो भी केवके ने अपने वेबसाइट पे अपलोड कर दी है आप उसे डाउनलोड कीजिए और पढ़िए उसी से रिलेटिव कुछ जो सुचनाएं है मैं आपको देना चाहा रहा हूँ कि एक्जान के उके कंड़क्ट करवा रहा है ठियोरी एक्जान भी और प्रैटिकल भी लेगा विएड फरस्टियर की अब यह बिल्कुल क्लियर हो चुका है तो एक्जान देने के लिए सबसे पहले हमें जुरूरत होती है रोल नमबर की की रोल नमबर यह भी क्यूके अपनी साइट पर www.kuk.ac.in पर अप्लोड कर चुका है और कुछ बचों का कर रहा है तो आप वहां से अपने रेफरेंस नमबर डाल कर जो रोल नमबर आपके डाउनलोड कर सकते हैं फिर बात आती है कोस्टन पेपर की की कोस्टन पेपर कैसे होगा जो आपका एक्जाम कनेक्ट करवाया जाएगा ठीक है वो मिस्रित मोड में ठीक है ब्लेंडिड मोड में कनेक्ट करवाया जा रहा है तो आपका जो कोस्टन पेपर है वो इसी साइट पर www.kuk.ac.in पर आपके एक्जाम वाले डेग 10 बजे तक अपलोड कर दिया जाएगा आप उस साइट से 10 बजे उसको डाउनलोड कर सकते हो और करोगे और उस एक्जाम की जो टाइमिंग है वो रहेगी 3 hours कितनी रहेगी 3 hours और इसके लिए आपको answer sheet बनानी है अब बात आती है answer sheet की हम केसे बनाएं जो आप guidelines डाउनलोड करोगे उसके last में page दिया गया है मैं बता देता हूँ A4 page पर आपको अपनी answer sheet बनानी है ठीक है A4 page का mean यह है उसमें total 20 page दिया गये है कि आपको आपकी answer sheets केवल और केवल 20 page में complete करनी है और 20 page का mean आपको होगे कि यह one page है या two page है तो मैं बता देना चाहता हूँ कि इस page की one side यह one page माना जाएगा और उसकी back side two page माना जाएगा यानि कि 10 paper sheet mean 20 page और इसके उपर आपको लिखा भी हुआ है कई information दी भी हुई है कि university row number लिखना है आपको उसके बाद में यहाँ पर figure में लिखना है और यहाँ पर आगे words में लिखना है अपना row number लिखना है फिर लिखना है आपको name of student फिर लिखना है आपको name of student उसके बाद में class या फिर जो भी आप course कर ले हो वो फिल करना है फिर example of paper, फिर लिखना है name of paper, name of paper हमें heading में लिखना है, फिर लिखना है code of paper, code of paper लिखना है, फिर total number, तोटल नंबर पेज जो हमने रिटन की हैं, जो लिखे हैं, ठीक है, वो कोजम बनाना और उसमें बताना कितने पेज हमने अंचर सीट में कम्प्लीट किये हैं, फिर यहां पर सिगनेचर स्टूडेंट के, और लास्ट में डेट, यह आपको हर एक सीट पर आपको यह मेंसल करन है यानि कि एक seat पर दो पेज माने जाएंगे और एक तरफ इसके आपको ये सारी details fill करनी है यदि आप ये हर एक seat पर ये detail fill नहीं करते हो और अपने signature नहीं करते हो तो उसको जांचा नहीं जाएगा उसके marks नहीं मिलेंगे इसलिए आप जो 10 seat बना रहे हो it means 20 page बना रहे हो 10 seat पर आपको ये information डालनी है और sign भी करनी है उसके बाद में आपको इसकी PDF बनानी है अब आप कहोगे कि PDF बना देंगे उसका करेंगे क्या आपको वो PDF नोडल सेंटर बेजनी है कहाँ पर बेजनी है नोडल सेंटर बेजनी है किसके थूँ इमेल के थूँ इमेल के थूँ आप नोडल सेंटर को वो अपनी answer sheets बेज दोगे अभी तक नोडल सेंटर की जो list है वो website पर नहीं आई है और जल्दी ही इस नोडल सेंटर की list को upload कर दिया जाएगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपको अपनी answer sheets किस नोडल सेंटर को बेजनी है तो जो आप 20 page यानि कि 10 sheet की अपनी answer sheet की PDF बनाओगे वो नोडल सेंटर की email पर send कर दोगे उसके बाद में नोडल सेंटर आपको उस sheet की receipt के बारे में भी mail कर सकते हैं वो आप save रखिए तो ये कुछ जानकारियां थी उसके बाद में सबसे important मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो आप answer sheets बना रहे हूँ guidelines के coding आप bar pen या फिर black पर मेरे view से यदि आप black pen यूज करते हो तो जो आपकी PDF बनाओगे वो बिलकुल clear दिखाई देगी हम blue pen से यदि हम लिखते हैं तो PDF बनाते बाद कुछ ना कुछ blur होता है पर आप black से लिखते हो तो PDF बनाओगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी यानि कि जो words हैं बिलकुल clear दिखाई देगे तो मैं black pen को ही preference दूँगा इसलिए आप black pen use कर सकते हो फिर आती है practical की बार practical का भी schedule इस site पर जल्दी ही जारी कर दिया जाएगा यानि कि practical ritual होगी ठीक है online होगी मानलो आपको lesson plan देना है या फिर कोई और EPC की कोई file दिखानी है तो Google meet app के मादम से जहां तक मेरे को जानकारी है आपको अपने सामने से अपनी files अपने lesson plan अपनी teaching करनी है online mode में यानि कि practical होगी आपकी confirm online mode में जो guidelines में विल्कुल clear लिखा हुआ है और exam connect करवाने का यही procedure है roll number आप अपने साइट से download कीजिए course paper exam वाले date पर 10 बज़े आपको वहां से download कर लेना है 10 seat यानि कि 20 page में वह आपको answer seat आपकी बनानी है और सबसे बड़ी बार जो आपका course paper है वह आपको 50% attempt करना है सबसे important बात है कि आपको 10 questions दिये गए हैं तो केवल any कोई 5 ही attempt करने है सारे नहीं करने तो आपको जितना question paper दिया दाता है उसका 50% आपको attempt कर देना है 10 seat के अंदर यानि कि 20 page के अंदर अपनी answer seat बना लेनी है उसकी PDF convert कर लेनी है और एक बात जो मैं आपको बताना चाहूंगा मेरी तरब से जो आप PDF बना रहे हो उसको rename कर देना उसको rename कर देना और उसके साथ अपना नाम और अपना reference number जरूर डाल देना ताकि जो mail है भार से ही पता चाल जाए कि किस candidate की है और किस reference से सबंदित किस reference number या roll number से सबंदित है तो जो PDF बनाते हो answer seats की आप उसको rename में में अपना नाम और row number या फिर reference number डाल देना और उसको nodal center पर send कर देनी है तो यह इतनी सारी information थी जो मैं अपनी तरब से आपको दे पाया thank you